नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे SB न्यूज़ में। आइए रुख करते हैं कुछ खास खबरों की ओर।
बलरामपुर जनपद के थाना देहात कोतवाली पुलिस ने किया बड़ा खुलासा। पुलिस ने काफी मशक्कत के बाद हत्यारों को पकड़ने में सफलता हासिल की है, जहां पर हत्यारों ने मास्टर प्लान करके युवक का हत्या कर सिर को गेहूं के खेत में छिपा दिया था। वहीं आइए जानते हैं ये पूरा मामला कहां का है। पूरा मामला बलरामपुर जनपद के थाना देहात कोतवाली क्षेत्र का है, जहां पर बीते तेरह मार्च को पुलिस ने एक शव को बरामद किया था, जिसका सिर कटा हुआ था। वहीं पुलिस वालों ने और आसपास के लोगों ने शव को नहीं पहचान पाया, जिसका अभी तक खुलासा नहीं हो सका था। लेकिन किसने की थी हत्या, या किसका शव था, किसका शव फेंका गया था, इन सब मामलों पर आसपास क्षेत्रों में चर्चा का विषय बना हुआ था। वहीं आसपास के क्षेत्रों में इस तरह के शव मिलने से सनसनी भी फैल गई थी। पास पड़ोस के लोग सोच रहे थे कि ये शव कहां से आया और किसका है, इसका हत्यारा कौन है। थाना कोतवाली देहात के प्रभारी निरीक्षक तथा सर्विलांस टीम व स्वाट टीम व पुलिस टीम ने कड़ी मेहनत के बाद हत्यारों को खोज निकाला। पुलिस ने बताया कि खोजबीन के बाद पता चला कि लखनऊ के अच्छे मिश्रा और विपुल मिश्रा का शव है, जो कि अपने दो दोस्तों के साथ लकड़ी के ठेकेदारी का कार्य करते थे। दोनों एक बेहतर व्यापारी थे। दोनों दोस्त गगनदीप व राजेंद्र पाल ने पैसे की काफी हेराफेरी की, जिसको लेकर दोनों ने गुस्से में आकर बालपुर गांव के पास गन्ने के खेत में जाकर विपुल मिश्रा की गला रेत कर हत्या कर दी थी तथा शव को झोले में रखकर बस्ती जिले के रुधौली क्षेत्र के गेहूं के खेत में गाड़ दिया गया था, जहां पुलिस ने शिनाख्त करते हुए जमीन में गड़े हुए शव को खुलवाया तथा मृतक के भाइयों की शिनाख्त करवाई। वहीं से हत्या में प्रयुक्त आला कत्ल घड़ा सभी बरामद किया गया और इन अभियुक्तों को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। तो ऐसे ही हर छोटी बड़ी खबर के लिए बने रहें हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को आगे शेयर कीजिए, जिससे आपको मिले आपके क्षेत्र से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर।